क्वेश्चन नंबर सेवन है अपने सामने, इसमें क्या दिया? A eight hundred metre long train running at a speed of ninety kilometre per hour, if it crosses a bridge in fifty second then what is the length in the metre of the bridge. एक 800 मीटर लंबी रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, यदि वह एक पुल को 50 सेकंड में पार करती है तो पुल की लंबाई मीटर में क्या है। देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान है। 800 मीटर लंबी गाड़ी है और 90 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रही है और पुल को कितनी देर में पार कर रही है, 50 सेकंड में। तो फॉर्मूला क्या होता है, time is equal to distance upon speed. ये फॉर्मूला है। 800 मीटर लंबी गाड़ी है प्लस पुल की लेंथ पी मान लेते हैं अपन, ठीक है। स्पीड क्या है, 90 किलोमीटर पर आवर, लेकिन 90 किलोमीटर पर आवर से काम नहीं चलेगा, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, और टाइम कितना दिया है अपन को, टाइम दिया है फिफ्टी सेकेंड। क्वेश्चन अब लगभग ख़त्म, ठीक है। यहाँ से ये कट जाएगा, नाइन टू जा एटीन, ये बचेगा टेन, और फिफ्टी इंटू टेन कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टेन, या फिर इसको एक बार और काट लो फाइव से, और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव करेंगे one twenty five, one twenty five और एक जीरो, ठीक है। ये कितना बचा, eight hundred plus P, P क्या है, पुल की डिस्टेंस। बारह सौ पचास में से आठ सौ घटाएंगे कितना बचेगा, four fifty equals to P. ये क्या आ गई, पुल की लेंथ आ गई, जो कि अपन से पूछा था, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर, ठीक है।